जय हिंद दोस्तों, welcome to ज्ञान सेवा 24। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि जो बिहार बीएड का काउंसलिंग का रिजल्ट आ चुका है और उस रिजल्ट में बता दिया है कि कौन से कॉलेज में आपको एडमिशन लेना है। अब बात कर लेते हैं कि एडमिशन लेने के लिए आपके पास कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए। आज के इस वीडियो में यही डिस्कशन करने वाले हैं। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप इस चैनल पर नए होंगे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि ऐसा ही अपडेट ऑलवेज इस पर आते रहता है। सबसे पहले कोई भी एक ब्राउज़र को ओपन कर लीजिए और इसी चैनल के ऑफिशियल वेबसाइट ज्ञान सेवा 24 आपको सर्च कर देना है या ज्ञान सेवा ट्वेंटी फोर डॉट कॉम। देखिए कुछ इस तरह की इंटरफेस आ जाएगा, आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। ठीक है, जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो ये देखिए आपके सामने वेबसाइट आ चुका है। जैसे ऊपर से नीचे तक देखिएगा तो ऐसे आपको वेबसाइट दिखेगा। ठीक, आपको आना है यहाँ एडमिशन में। एडमिशन में आने के बाद इस पर क्लिक कर देना है और जैसे ही आप क्लिक करते हो कुछ इस तरह के इंटरफेस पे आ जाइएगा और यहाँ लिखा हुआ है documents for Bihar B Ed admission 2021, इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ ऐसे आएगा तो आपको बंद करे पर नहीं तो एक बार खोले पे क्लिक करके फिर बैक कर लेना है। ठीक, अब देखिए नीचे आना है और यहाँ से टोटल डिटेल आपको पढ़ लेनी है। ठीक, चलिए मैं यहाँ से बता दिया हूँ। देखिए लिखा हुआ है प्रिय अभ्यर्थीगण, सी टी बी एड 2021 की परीक्षा में सफलता प्राप्त करने के लिए बधाई। आपका नामांकन आपके द्वारा चयनित विश्वविद्यालय या संस्थान बीएड पाठ्यक्रम के लिख रहा है कि जो आप चयनित किए हुए थे जो विश्वविद्यालय, उसमें आपको सीट मिल चुका है कि आप निम्नलिखित प्रमाण एवं अभिलेख स्व अभिप्रमाणित फोटोकॉपी का एक सेट, ठीक है, टोटल ये जो दिया गया उसका एक सेट एवं मिलान के तिथि समय संस्थान का अनिवार्य रूप से उपस्थित हो, मतलब संस्थान पे जिसमें आपका नाम लिखवाना है वहाँ पे आपको पहुँच जानी है। ठीक, अब देखिए यहाँ से देख लेते हैं कॉलेज का में आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लेकर जाना है। सबसे पहले admit card of C T B Ed 2021 examination, आपको समझ में आ चुका होगा कि एग्जामिनेशन में जो आपका Admit crard लगा था वहीं आपको लेकर जाना है। ठीक है, उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ से result card of C T B Ed 2021, जो आपका रिजल्ट आया हुआ था काउंसलिंग के लिए, काउंसलिंग के पहले कि रिजल्ट आया था कि आपको काउंसलिंग कराना है, वो आपको लेकर जाना है।
थर्ड नंबर पे कॉलेज अलॉटमेंट जो आप निकाले हुए थे, ठीक है, नहीं यहाँ से मतलब जैसे आपको ये कागज़ ले जाने से पहले आपको तीन हज़ार का पेमेंट करना है, वहीं रिसिप्ट आपको ले लेना है। टेंथ के मार्कशीट, ट्वेल्थ के मार्कशीट, ठीक है। उसके बाद नीचे ये ग्रेजुएशन का मार्कशीट आपको ले लेना है, अगर पीजी है तो पीजी के मार्कशीट ले लेना है। उसके बाद नीचे आइएगा C L C, D L C, T C, तो जो भी आपके पास हो वो आपको लेकर जाना है, ठीक है। नीचे आइएगा डोमिसाइल यानी कि निवास सर्टिफिकेट, कास्ट सर्टिफिकेट, ठीक है, लिखा हुआ है कि ओनली फॉर रिजर्व कैटेगरी, ठीक है, उन्हीं को ये कास्ट लगेगा, अगर नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। आप देखिएगा ई डब्ल्यू एस, जो ई डब्ल्यू एस से है उनको ये लगेगा, ठीक है। पी डब्ल्यू डी, अब देखिए जो दिव्यांग में यस किए हुए हैं उनको ये लगेगा, वरना उनको भी ये नहीं लगेगा। जो ई डब्ल्यू एस में भरे होंगे तो उनको ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट लगेगा, वरना किसी को नहीं लगेगा। अब नीचे लिखिएगा, लिखा हुआ है कि एनी अदर कोटा, अगर कोटा में आप डाले हुए हैं, यस किए हुए हैं तो आपको सर्टिफिकेट लेकर जाना पड़ेगा, अदरवाइज नहीं लेकर जाना पड़ेगा। और चार आपको फ़ोटो लेकर जाना होगा, ठीक है। इतना करके ही आपको क्या करना है, कॉलेज जाना है। देखिए अभी तक आप रिजल्ट नहीं देखे हुए हैं तो लिखा हुआ है counselling result video, click here पे क्लिक करके आप क्या ये कर सकते हो, काउंसलिंग का वीडियो देखकर अपना रिजल्ट खुद का देख सकते हो। अब बात हो रहा है कि ये कि कैसे जो ये तीन हज़ार का है, इसको तीन हज़ार का पेमेंट कैसे करें, तो आज शाम तक मिल जाएगा। और एक बात और, जैसे कि आपको कॉलेज में नाम आया हुआ है, अगर आप लिखवाना नहीं चाहते हैं तो उसके लिए क्या करना होगा, नेक्स्ट वीडियो का वेट कर लीजिए, ठीक है। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.